जैसे cities mai development hota है उसके साथ लोगों का जीवन स्तर यानी स्टॅंडर्ड ऑफ लिविंग भी बढ़ता है. लोगों का नॉर्मल जीवन स्तर तीन बातों पर डिपेंड करता है, पैसा, घर और जरूरत की चीजें. ये सारी चीजें इंसान के जीने के लिए बेसिक है और बेसिक जरूरत की चीजें कुछ सिटीस में काफी महंगी होती है और कुछ सिटीस में रीजनेबल प्राइस पे मिलती है. पर ऐसे अलग अलग कॉस्ट ऑफ लिविंग होने की वजह क्या है? अगर हम पुराने समय की बात करें तो पहले रोज की जरूरतें की चीजें की प्राइस काफी कम थी. बहुत पुराने समय में नहीं जाते हैं, ट्वेंटियथ सेंचुरी को अभी के स्टॅंडर्ड ऑफ लिविंग से कंपेयर करेंगे तो भी काफी फर्क है. शायद ये फर्क बताना अभी शॉर्ट टाइम में खत्म भी नहीं होगा, लेकिन आपने कभी घर के बुजुर्ग लोगों से सुना होगा कि हमारे जमाने में सब्जियां इतनी सस्ती थी, घर के दाम इतने कम थे, ऐसी कई बातें कभी सुनी होगी। क्योंकि आज जैसे तेजी से बेसिक जरूरतें की प्राइस बढ़ती जा रही है, बुजुर्ग लोग सुन के शॉक्ड रह जाते हैं. पर क्या आप जानते हैं कि कॉस्ट ऑफ लिविंग कैलकुलेट कैसे होता है? पहले जरूरत के गुड्स और सर्विस की प्राइस फाइंड की जाती है, फिर उस पे देखा जाता है कि एक इंसान का बजट कितना है और एक साल में उसे पर्टिकुलर चीज की कितनी जरूरत होती है. जैसे इंसान को अनाज, गैस, पानी इन चीजों की जरूरत रहती ही है, तो इन चीजों की प्राइस और लोगों की इनकम उस पर से कॉस्ट ऑफ लिविंग कैलकुलेट किया जाता है. जैसे शहरों में कॉस्ट ऑफ लिविंग गांव के मुताबिक ज्यादा होता है, क्योंकि डेवलप सिटीस में लोगों की इनकम गांव के लोगों से ज्यादा होती है, इसीलिए कॉस्ट ऑफ लिविंग भी उतना ही हाई रहता है. तो आज के इस वीडियो में मैं आपको बेंगलोर और चेन्नई सिटीस के कॉस्ट ऑफ लिविंग में कितना फर्क है और ये फर्क होने के पीछे क्या वजह है वो बताऊंगी. लेकिन अब शुरू करने से पहले हमारे चैनल से लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए हमारी चैनल AskiGuru को सब्सक्राइब करना ना भूलें. वैसे तो इंडिया में 10 सिटीस है जिनकी कॉस्ट ऑफ लिविंग हाई है. जैसे आप जानते हैं कि मुंबई का कॉस्ट ऑफ लिविंग काफी सालों से हाई है, पर अभी के वक्त में बेंगलोर का कॉस्ट ऑफ लिविंग ज्यादा बढ़ रहा है. तो इसके पीछे क्या वजह है वो जानते हैं और बेंगलोर को चेन्नई के कॉस्ट ऑफ लिविंग से कंपेयर करके देखते हैं कि दोनों में क्या फर्क है. जैसे cities mai development होती है वैसे उस सिटी की डिमांड और वहाँ रहने की लोगों की इच्छाएं भी बढ़ती है. काफी लोगों को मुंबई की सिटी लाइफ पसंद होती है. यहाँ पे जॉब अपॉर्चुनिटी मिलती है, अच्छा एजुकेशन मिलता है, इसीलिए बदलते वक्त के साथ मुंबई में रहना काफी लोगों की ख्वाहिश होती है. उसी तरह आज के वक्त में बेंगलोर ऐसी सिटी है जहाँ पे काफी आईटी कंपनीज है और लोग जॉब के लिए बेंगलोर में रहने जाते हैं. और अभी के वक्त में बेंगलोर की कंपनीज में एक साल की एवरेज सैलरी 10 से 11 लाख है. और जब इंसान ज्यादा कमाता है तब वो ज्यादा खर्च भी करता है और इसीलिए बेंगलोर के ब्रोकर्स, सब्जी बेचने वाले, दुकान वाले जानते हैं कि हम ज्यादा प्राइस चार्ज करेंगे तो भी लोग मना नहीं करेंगे, क्योंकि उनको जॉब करने के लिए वहाँ रहना होता है. जब इंसान ज्यादा कमाता है तब वो बिना कोई फिक्र किए खर्च करता है और बेंगलोर में लोगों की इतना खर्च करने की क्षमता है, इसीलिए वहाँ का कॉस्ट ऑफ लिविंग ज्यादा है. एक वक्त था जब बेंगलोर भी काफी चीप सिटी था, पर जैसे वहाँ development होने लगा वहाँ के लोगों का जीवन स्तर बदलने लगा. बेंगलोर में एक बेडरूम फ्लैट का रेंट 17,335 रुपीज है, जहाँ की चेन्नई में सेम फ्लैट का रेंट 13,072 रुपीज है. मतलब बेंगलोर में फ्लैट का रेंट चेन्नई से 32.62% ज्यादा है. उसके सिवा बेंगलोर में मंथली नेट सैलरी 50,722 रुपीज है और चेन्नई में मंथली नेट सैलरी 32,690 रुपीज है. मतलब देखिए कि कितना ज्यादा फर्क है दो सिटीज में रहने वाले लोगों की सैलरी में भी. चेन्नई में बेंगलोर के मुताबिक कम कंपनीज है, वहाँ लोग ज्यादा खेती करके पैसे कमाते हैं. किसी भी सिटी का कॉस्ट ऑफ लिविंग में फैसिलिटीज कितनी अच्छी है उस पर भी डिपेंड करता है. मतलब सिटी में safety, cleanliness, health care facilities, water supply ये सब जरूरी होता है. चेन्नई में हेल्थ, एजुकेशन, सेफ्टी ये सब फैक्टर्स है, लेकिन चेन्नई में पावर सप्लाई, वेस्ट मैनेजमेंट ये सब इतने प्रॉपरली डेवलप नहीं है और इसीलिए चेन्नई का कॉस्ट ऑफ लिविंग बेंगलोर के मुताबिक थोड़ा कम है. मतलब कहने की बात यह है कि सिटी में जैसे development होती है वैसे लोगों का जीवन स्तर भी बदलता है. तो ये सिर्फ दो सिटीज के कंपैरिजन थे, किस वजह से सिटी में कॉस्ट ऑफ लिविंग ज्यादा है और किस कारण से सिटीज में कॉस्ट ऑफ लिविंग थोड़ा कम है. जैसे बेंगलोर में बेसिक फैसिलिटीज के साथ जॉब अपॉर्चुनिटी है तो वहाँ का कॉस्ट ऑफ लिविंग हाई है, पर चेन्नई में ज्यादा जॉब अपॉर्चुनिटीज नहीं है, इसीलिए वहाँ का कॉस्ट ऑफ लिविंग कम है. तो अब आपके इस वीडियो पे क्या व्यूज है वो हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए और अगर आपको हमारे ये वीडियो पसंद आया होगा तो इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें. और अगले वीडियो तक के लिए अलविदा दोस्तों, धन्यवाद।